दोस्तों नमस्कार, Bhartiya Rail Yatri चैनल पर आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आप जो अभी अपने स्क्रीन पर ये वाला रेल लाइन देख रहे हैं, अररिया से लेकर के ठाकुरगंज आगे यहाँ पे galgalia रेलवे स्टेशन भी है। इसी को लेकर के एक बहुत बड़ी अपडेट आई है जो कि मैं आपको अभी दूंगा इस वीडियो में। आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे अररिया कोर्ट रेलवे स्टेशन और यहाँ पे है अररिया। मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। हालांकि इसके ऊपर मैंने बहुत बार वीडियो बना दी है, लेकिन इसको लेकर के जो अभी latest अपडेट आई है वो मैं आपको दे रहा हूँ। अररिया से आगे बढ़ने पे रेलवे स्टेशन का हम लोग नाम देख लेते हैं। अररिया galgalia रेलवे स्टेशन पे बांसबाड़ी ख्वासपुर हॉल्ट, फिर आपका लक्ष्मीपुर बिहार बरदाहा हॉल्ट, कलियागंज तारागाछ हॉल्ट। और हम आगे बढ़ें तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा बीबीगंज, तुलसिया, पावाखाली। और फिर यहाँ पे आप आगे बढ़ें कोडागांव हॉल्ट, भावुक दरबार, ठाकुरगंज में फाइनली ये रेलवे लाइन आकर मिल जाएगी। और फिर पिपरी थान होते हुए फिर galgalia को आएगी। तो ये जो रेलवे लाइन है इसको लेकर के एक बहुत बड़ी अपडेट आई है। और मैं आपको बता भी दूं कि ये सारा जो सेक्शन आपको दिख रहा है ये न्यू जलपाईगुड़ी गोरखपुर एक अल्टरनेट रूट तैयार करके देता है, जो कि मैंने अपने पिछले कई सारे वीडियो में बता रखा है कि न्यू जलपाईगुड़ी से लेकर के जो गोरखपुर का रूट है वो एक अल्टरनेट रूट तैयार हो जाएगा केवल और केवल इस रेलवे लाइन के बन जाने से। और कैसे तैयार होगा वो मैं आपको बताता हूँ। आप यहाँ पे अपने स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे गोरखपुर जंक्शन, यहाँ पे है न्यू जलपाईगुड़ी। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे एक अल्टरनेट रूट जो तैयार हो रही है वो न्यू जलपाईगुड़ी से आप सीधे अलुआबाड़ी रोड आएंगे, किशनगंज आएंगे, किशनगंज से फिर आप, अ, किशनगंज होते हुए जलालगढ़ होते हुए फिर पूर्णिया होते हुए भी आ सकते हैं। अन्यथा बहुत सारे मार्ग हैं। जो शॉर्टकट है वो सबसे शॉर्टकट मार्ग है कि न्यू जलपाईगुड़ी से आप ठाकुरगंज होते हुए फिर अररिया आइए। और अररिया में यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे अररिया, अररिया से फिर आप फारबिसगंज होते हुए, ललितग्राम होते हुए, सरायगढ़ होते हुए फिर आप आगे बढ़ते हुए जब आएंगे तो फिर निर्माली, झंझारपुर, सकरी और सकरी यहाँ पे दरभंगा में बाईपास बन रहा है, यहाँ से होते हुए मोहम्मदपुर, कमतौल, और फिर ये अपना जनकपुर रोड होते हुए सीतामढ़ी और फिर आगे बढ़ते हुए आप आगे बढ़ते बढ़ते फिर रक्सौल आएंगे। रक्सौल से आगे बढ़ने पे आप आगे नरकटियागंज पहुंचेंगे। नरकटियागंज से बघा वाल्मीकि नगर, सिसवा बाज़ार और फाइनली आप यूपी में एंटर करेंगे कप्तानगंज में। और या नहीं तो आप घुघली में इंजन चेंज करके फिर आनंद नगर होते हुए इस रास्ते से भी गोरखपुर आ सकते हैं। हालांकि वो थोड़ा बेकार पड़ेगा, तो घुघली से कप्तानगंज होते हुए भी आप गोरखपुर आ सकते हैं। अब आइए देख लेते हैं जो इसके ऊपर latest अपडेट है वो क्या अपडेट आई है। ये जो अपडेट है ये मैं आपको हिंदुस्तान समाचार स्थापित 1948 से दे रहा हूँ। 29 मार्च मतलब आज की ही ये अपडेट है। आप देख पा रहे होंगे कि आज 29 मार्च ही है और आज की ये अपडेट है। ये पिक्स वगैरह 27 मार्च को ही लिए गए थे क्योंकि 27 मार्च को ही ये हुआ था। आप ये पिक्स देख पा रहे होंगे। रहमतपुर तक मालगाड़ी का परिचालन हो चुका है। आगे मैं आपको पढ़कर बताता हूँ। लिखा हुआ araria galgalia नई rail line में बुधवार को अररिया से रहमतपुर तक सफलतापूर्वक मालगाड़ी चली। स्टोन चिप्स लेकर मालगाड़ी परिचालन का सफलतापूर्वक परीक्षण परीक्षण किया गया, जिससे शीघ्र इस रेलखंड पर ट्रेन चलने की संभावना को बल मिल गया है। स्टोन चिप्स से लदे मालगाड़ी को loco pilot R K Ranjan, loco pilot Abhijeet Kumar, guard Satish Kumar Yadav लेकर गए। इससे पहले मेल मालगाड़ी के परिचालन से पूर्व के A X E N A K Thakur, P W I Bateshwar Mandal ने पूजा अर्चना की और नारियल फोड़कर मालगाड़ी को रवाना किया। मौके पर बड़ी संख्या में रेलवे के अधिकारी और कर्मचारी मौजूद थे। मालगाड़ी के परिचालन शुरू होने से स्थानीय लोगों में हर्ष का माहौल देखा गया और संभावना व्यक्त गई कि शीघ्र ही इस रेलखंड पर यात्री ट्रेनों का परिचालन शुरू हो जाएगा। उल्लेखनीय है कि अररिया के सांसद प्रदीप कुमार सिंह और araria galgalia नई rail line के प्रोजेक्ट उनके ड्रीम प्रोजेक्ट में शुमार है। ट्रेनों के परिचालन को लेकर उनके द्वारा लगातार प्रयास किया गया, जिस क्रम में बीते दिनों ट्रॉली से अररिया से रहमतपुर तक एक अधिकारियों के साथ उन्होंने परीक्षण भी किया। ये जो समाचार है हिंदुस्तान समाचार राहुल चंदा के द्वारा दिया गया है। तो यही एक अपडेट था छोटा सा जो कि मैंने आपको दिया इस वीडियो में araria galgalia rail line से।
हमारे चैनल पर बने रहें। Bhartiya Rail Yatri चैनल एकमात्र ऐसा चैनल है जो कि आपको रेलवे से रिलेटेड जो भी जानकारी है सबसे तेज़ और सबसे ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन देता है, सोर्स के साथ आपको न्यूज़ बताता है। तो आप लगातार चैनल से जुड़े रहें, बने रहें। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशन पाने के लिए प्रेस करें बेल आइकन को। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय बिहार।